वैसे तो अजय देवगन की बॉलीवुड में एंट्री साल उन्नीस सौ इक्यानवे में धमाकेदार हुई थी, लेकिन उन्नीस सौ बानवे के बाद उनका करियर शुरू होते ही खत्म होने लगा था। साल उन्नीस सौ तिरानवे में उनके हाथ सिर्फ फ्लॉप और डिजास्टर फिल्में ही लग रही थीं। तभी साल उन्नीस सौ चौरानवे में उनके हाथ एक ऐसी फिल्म लगी जिसने उनके डूबते हुए करियर को एक नई ऊंचाई दी थी। मशहूर बॉलीवुड एक्टर अजय देवगन का फिल्मी करियर काफ़ी हद तक सफल रहा है और पिछले तीन दशकों से वह बॉक्स ऑफिस पर राज करते नजर आ रहे हैं। अजय के दमदार अभिनय के लोग कायल हैं और आए दिन उनकी फिल्मों के इंतजार में रहते हैं। अजय ने अब तक अपने करियर में एक से बढ़कर एक फिल्में बॉक्स ऑफिस पर दी हैं, लेकिन उनके करियर में एक वक्त ऐसा भी आया था जब सभी को लगने लगा था कि उनका करियर डूबने वाला है। अजय देवगन ने सुपरहिट फिल्म फूल और कांटे से साल उन्नीस सौ इक्यानवे में बॉलीवुड में कदम रखा था और अपनी पहली ही फिल्म से वह बॉलीवुड में छा गए थे। उसके बाद साल उन्नीस सौ बानवे में उनकी दूसरी फिल्म जिगर आई और ये भी बॉक्स ऑफिस पर सफल साबित हुई थी। यहाँ तक तो सब कुछ अजय के लिए काफ़ी अच्छा चल रहा था, लेकिन साल उन्नीस सौ तिरानवे अजय के करियर के लिए एक चुनौती बनकर सामने आई। साल उन्नीस सौ तिरानवे में एक के बाद एक फ्लॉप और डिजास्टर फिल्मों के बाद लोगों को ये लगने लगा था कि अजय देवगन का करियर खत्म होने वाला है। सभी ने सोच लिया था कि उनका करियर अब डूब जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि साल उन्नीस सौ चौरानवे में अजय के हाथ एक ऐसी फिल्म लगी जिसने उनकी किस्मत चमका दी और ऐसी चमकाई कि आज भी अजय देवगन बॉक्स ऑफिस के बादशाह बने बैठे हैं। दरअसल साल उन्नीस सौ चौरानवे में आई फिल्म दिलवाले ने अजय देवगन को इंडस्ट्री में एक नई ऊंचाई दी। रिलीज के साथ ही यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी और देखते ही देखते अजय देवगन के साथ साथ सुनील शेट्टी की किस्मत भी इस फिल्म ने चमका दी थी। इस फिल्म में अजय देवगन और सुनील शेट्टी के साथ रवीना टंडन मुख्य भूमिका में नजर आई थीं। यह एक एक्शन ड्रामा से भरपूर एक जबरदस्त लव स्टोरी फिल्म थी जिसके सारे गाने भी सुपरहिट साबित हुए थे और इस फिल्म के सारे गाने आज भी लोगों के बीच काफ़ी मशहूर हैं। इस फिल्म के बाद अजय देवगन को कभी भी पीछे मुड़कर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। बॉक्स ऑफिस इंडिया के आंकड़ों के अनुसार महज दो दशमलव एक शून्य करोड़ में बनकर तैयार हुई इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर कुल ग्यारह दशमलव नौ आठ करोड़ की कमाई करने में सफलता हासिल की थी।